जय हिंद दोस्तों, RK Maurya commerce classes में आपका वेलकम है, आपका स्वागत है। इस वीडियो के थ्रू आपको बताने जा रहे हैं cash flow statement में आपको रूल्स एंड रेगुलेशन। अगर आपको ध्यान देना है, पूरी वीडियो को ध्यान से देखते हैं तो आपको बताना चाहते हैं कि शानदार तरीके से आपको समझ में आ जाएगा। सबसे पहले आपको चैप्टर के बारे में थोड़ा सा समझ लेना है, बात ज़्यादा नहीं। Cash flow statement हिंदी में कहते हैं रोकड़ प्रवाह विवरण। रोकड़ प्रवाह विवरण का मतलब क्या होता है? रोकड़ प्रवाह विवरण का मतलब होता है बिजनेस में कैश का आना और बिजनेस से कैश का जाना। याद रखिएगा, कोई भी बिजनेस हो, बिजनेस में कैश का आना और कैश का जाना, यानी कि कैश का फ्लो होना, इसे ही कहा जाता है cash flow statement. याद रखिए, कोई चैप्टर समझिए, कोई चैप्टर पढ़ रहे हैं तो आप उसका नाम से ही आप अंदाजा लगा लीजिए क्या होगा। Cash flow statement का मतलब क्या होता है? Cash flow statement का मतलब होता है बिजनेस में कैश का आना और बिजनेस से कैश का जाना, यही होता है फ्लो, प्रवाह जिसे बोला जाता है। ठीक है, तो एक होता है इनफ्लो, एक होता है आउटफ्लो। इनफ्लो का मतलब जहां जहां से कैश आता है और आउटफ्लो का मतलब होता है जहां जहां से कैश जाता है। No problem, no doubt. Cash flow statement chapter पढ़ने के लिए आपके तीन टॉपिक क्लियर होने चाहिए। ध्यान दीजिएगा, cash flow statement चैप्टर पढ़ने के लिए आपके तीन टॉपिक क्लियर होने चाहिए। पहला, cash flow from operating activity. Second number है cash flow from investing activity. Third number है cash flow from financial activity. एक एक करके हम आपको अपने व्हाइट बोर्ड के माध्यम से बता रहे हैं। आप अगर वीडियो को पूरा देखते हैं तो मैं दावा और गारंटी के साथ कहता हूं कि आपको कोई हिला नहीं सकता है। ठीक है, सबसे पहले मैं लिख लेता हूं, तब वीडियो चलाता हूं। आपको अपनी कॉपी में लिख लेना है इनडायरेक्ट मेथड। तो एक चीज मैं लिखना भूल गया, लेकिन वो चीज मैं लिख देता हूं अंदर। ठीक है, ठीक है, छत्तीसगढ़ से हैं, वेलकम भाई। ध्यान दीजिएगा, इनडायरेक्ट मेथड किसका बनाएंगे हम लोग? तीन एक्टिविटी होती है। पहला कैश flow from operating activities, Hindi में कहा जाता है परिचालन क्रियाओं से रोकड़ प्रवाह। परिचालन क्रियाओं से रोकड़ प्रवाह, ये पहला है आपका। ये मान लीजिए पार्टिकुलर का कॉलम है, अमाउंट का कॉलम है, ये अमाउंट का कॉलम है, ठीक है, ठीक है। उसके बाद आपको ले चलते हैं कहाँ, ठीक है। आपको ध्यान देना है ऑपरेटिंग एक्टिविटी। ऑपरेटिंग का मतलब होता है कोई बिजनेस हो, जैसे हमारा बिजनेस है, मैं कोचिंग पढ़ाता हूँ, कोचिंग से हमको फीस मिलती है तो पैसा आता है। कोचिंग से हमको कहीं मान लीजिए कोई बुक्स लगवा दिए, कोई प्रमोशन कर दिए तो पैसा आता है, तो इनफ्लो होगा। आउटफ्लो का मतलब जो जाए उसे आउटफ्लो की श्रेणी में रखा जाता है। इनडायरेक्ट मेथड है, इनडायरेक्ट मेथड से ही क्वेश्चन ज़्यादातर पेपर में पूछे जाते हैं, ठीक है। आपको अपनी कॉपी में ऐसे लिख लेना है। सबसे पहले आपको बताना चाहते हैं, लिखना है net profit for the year, net profit for the year. आप लोग कभी पढ़े होंगे प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट, ठीक है, लॉस अकाउंट। आपको ध्यान देना है net profit for the year, इसमें कुछ ऐसे आइटम होते हैं जो ऐड किए जाते हैं, जैसे ऐड का मतलब प्लस, नॉन ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस और लॉसेस, लॉसेस ऐसे खर्चे हिंदी में भी लिख देते हैं गैर परिचालन व्यय व हानि, non operating expenses and losses, गैर परिचालन व्यय व हानि, ये बिजनेस का क्या है, घाटा है, इसको जोड़ा जाता है। जैसे आपके बुक में क्वेश्चन में मिलेगा डिप्रिसिएशन, आपके क्वेश्चन में मिलेगा गुडविल राइट ऑफ, केवल गुडविल लिख देते हैं, डिस्काउंट राइट ऑफ लिखा रहेगा, याद रखिएगा, राइट ऑफ बोला रहेगा। उसके बाद इंटरेस्ट पेड, पेड, उसके बाद है loss on sale of fix assets, loss on sale of fixed assets. याद रखिएगा इन सब का पैसा जो मिलेगा यहीं पर लिख लिया जाएगा और यहीं पर ऐड करके यहाँ जोड़ लिया। सबको पहले यहाँ लिखेंगे, फिर नेट प्रॉफिट में ऐड कर लेंगे, यहाँ लिख लेंगे। उसके बाद कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं, नॉन ऑपरेटिंग इनकम माइनस क्या करेंगे, non operating income, non operating income को हम माइनस कर लेते हैं। नॉन ऑपरेटिंग इनकम में क्या होता है, जैसे profit on sale of fixed assets, मतलब कि फिक्स एसेट्स को बेचने पर जो प्रॉफिट होता है वो हमारा नॉन ऑपरेटिंग इनकम। आपको मैं आगे बताना चाहता हूँ profit on sale of fix assets, जैसे हो गया sale of long term, sorry profit, interest received हो गया, डिविडेंड रिसीव्ड हो गया, इंटरेस्ट रिसीव्ड हो गया, डिविडेंड रिसीव्ड हो गया। उसके बाद ज़्यादा चीज़ नहीं लिखना है, नहीं तो सब जगह भर जाएगी। कमीशन रिसीव हो गया, ये सब जोड़ लेते हैं, ये सब घटा लेते हैं। पैसा यहाँ लिख लेंगे, यहाँ लिख लेंगे, यहाँ लिख के सब कुछ जोड़ने के बाद यहाँ घटा लेते हैं। उसके बाद आपको लिखना है, अब आगे इसमें क्या होता है, यहाँ पर आ जाता है operating profit before working capital, operating profit before working capital. Operating profit आ जाता है बिफोर, मतलब पहले वर्किंग कैपिटल के पहले ऑपरेटिंग प्रॉफिट आ जाएगा। तो आपको बताना चाहते हैं ऑपरेटिंग प्रॉफिट। अब इसमें क्या होता है, जैसे प्लस माइनस करते हैं, प्लस करते हैं, करंट एसेट्स प्लस करेंगे decrease, current liabilities increase. Current assets अगर घटता है तो फायदा है, तो घटता है तो घाटा है। करंट लायबिलिटी अगर बढ़ती है तब भी घाटा है। करंट असेट्स बढ़ेगा वो घटेगा और करंट लायबिलिटी बढ़ेगी तो घाटा है। इसको भी हम ऐड करने वाले सेक्शन में लिखेंगे आगे, ऐड करने की बारी आएगी तो हम ऐड करेंगे। उसके बाद आपको बताना चाहते हैं माइनस करने का क्या है। Current assets increase, current liabilities decrease, मतलब कि संपत्ति एसेट्स बढ़ती है तो हमारा क्या होता है, फायदा होता है। फायदे को घटाना ही है और घाटे को जोड़ना है। तब यहाँ पर सबसे नीचे आ जाएगा cash flow from operating activity. ये क्वेश्चन में आपको समझ में आएगा, याद रखिएगा। एक बार फिर से सबसे पहले क्या लिखेंगे, सबसे पहले net profit for the year लिख लेंगे। यहाँ पर नॉन ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस और लॉसेस को प्लस कर लेते हैं। उसके बाद नॉन ऑपरेटिंग इनकम को माइनस कर लेते हैं। संपत्तियां करंट असेट्स अगर घटेगा, करंट लायबिलिटी बढ़ेगा तो हमारा घाटा है, उसको माइनस कर लेते हैं। और करंट असेट्स अगर हमारा इंक्रीज होता है, करंट लायबिलिटी हमारी डिक्रीज होती है, यानी कि करंट असेट्स के कारण अगर फ़ायदा होता है तो घटाया जाएगा, अगर घाटा होता है तो जोड़ा जाएगा, तब आपका आंसर आ जाएगा। हमारे सामने बुक्स हैं, हम अपनी बुक्स का न्यूमेरिकल नंबर फर्स्ट बताने जा रहे हैं, आप लोग आके देखिए। आपको ध्यान देना है, क्वेश्चन आपके सामने है, कहता है Anand limited arrived at a net income 5 lakh rupees for the year ended 31st March. Depreciation for the year 2 lakh. पूरे साल भर का नेट प्रॉफिट 5 लाख दिया है, डिप्रिसिएशन 2 लाख दिया है। देयर वाज गेन 50,000 रुपये का इनको गेन हो रहा है एसेट्स में, ठीक है, कोई बात नहीं है। Credit to profit and loss account, bills receivable increase during the year by 40,000, bills payable increase by 60,000, compute cash flow activity from operating activity. कोई बात नहीं है, पूरे क्वेश्चन में क्या बोला है, जो प्रॉफिट दिया है मेरे भाई लोग कितने रुपए का दिया है, 5 लाख का।
पाँच लाख का प्रॉफिट दिया है, ठीक है। उसके बाद आपको बताना चाहते हैं ऐड कर लो, कुछ आइटम ऐसे होते हैं जो लेस किए जाते हैं। ऐड वो आइटम किया जाता है जो नॉन ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस होता है। फॉर जैसे बोल रहा है डिप्रिसिएशन दो लाख रुपए का, डिप्रिसिएशन कितने लाख रुपए का है? दो लाख रुपए का है, इसको जोड़ लिया जाएगा। अपनी कॉपी में ऐसे लिख लीजिए, डिप्रिसिएशन दो लाख रुपए का, ए नॉन ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस है, मैंने पहले बता दिया, इसको ऐड कर लिया जाएगा। उसके बाद आपको बताना चाहते हैं नॉन ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस है। उसके बाद कहता है गेन हुआ है कितने रुपए का, पचास हज़ार रुपये का, कि किसके कारण, सेल ऑफ असेट्स के कारण। तो माइनस चाहे आप यहाँ भी कर सकते हो, याद रखिएगा, जैसे यहाँ भी लिख सकते हैं, हम इकट्ठा कर दे रहे हैं, gain on sale of fixed, fix assets को बेचने के कारण गेन हो गया है। गेन अगर कोई होगा, कोई फायदा होगा तो उसको माइनस कर दिया जाएगा पचास हज़ार रुपये का। उसके बाद कहा गया है, गेन के बाद क्या कहा गया है, बिल्स रिसीवेबल इंक्रीज हुआ है चालीस हज़ार रुपये का। याद रखिएगा, इंक्रीज हुआ है bills receivable, increase bills receivable चालीस हज़ार रुपये का। नेक्स्ट कहता है, नेक्स्ट में आप देखेंगे बिल्स पेबल इंक्रीज हुआ है साठ हज़ार रुपये का, बिल्स पेबल इंक्रीज हुआ है साठ हज़ार रुपये का। ध्यान दीजिएगा हमारी बात को, काले कलर में लिखा है, काले कलर में लिखा है, ए हमारा बिल्स रिसीवेबल लायबिलिटी असेट्स होता है, बिल्स पेबल लायबिलिटी होता है। डिप्रिसिएशन हमारा लॉस है, बिल्स पेबल हमारा लॉस है, बिल्स पेबल अगर बढ़ेगा तो लॉस है, लॉस को हम क्या कर लेंगे, लॉस को हम ऐड कर लेंगे, लॉस को मैंने ऐड कर लिया दोनों को। गेन हो रहा है हमारा फायदा है, उसको माइनस कर लेंगे, इंक्रीज बिल्स रिसीवेबल हमारा फायदा है, उसको प्लस कर लेंगे, माइनस कर लेंगे, हो जाएगा हमारा दो लाख साठ लाख साठ हज़ार, सात लाख साठ हज़ार माइनस नब्बे हज़ार। आपको यहाँ लिख देना है कितना हो जाएगा, सात लाख साठ हज़ार में नब्बे हज़ार माइनस कर दो, सात लाख साठ हज़ार minus ninety thousand, six lakh seventy thousand, ऐसे लिखा जाएगा cash flow from operating activity कितना, छः लाख सत्तर हज़ार रुपया। Cash flow from operating activity से आपका उत्तर आ गया। इसे आप अपनी कॉपी में लिख लीजिए। नेक्स्ट में आपको बताएंगे इन्वेस्टिंग का टॉपिक। जय हिंद दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है आपके अपने क्लास में RK Maurya commerce classes में। आप पढ़ रहे हैं cash flow statement, जिसे हिंदी में कहते हैं रोकड़ प्रवाह विवरण। cash flow statement में इसके पहले मैंने एक क्वेश्चन बताया, कौन सा? इसके पहले मैंने एक क्वेश्चन बताया cash flow from operating activity. Operating activity मैंने बता दिया है, वहाँ पर कैश आता है और कैश तो जाता ही है, वो भी इनडायरेक्ट मेथड मैंने बताया है। अब आप पढ़ेंगे cash flow from investing activity. अपनी कॉपी में लिख लीजिएगा, क्या लिख लेंगे, cash flow from investing activity लिख लीजिए। बी बोला जाता है इसको, पार्ट बी। ए हो गया cash flow from investing activities. Hindi में कहते हैं, हिंदी भी जानी चाहिए थोड़ी सी, विनियोजन क्रियाओं से रोकड़ प्रवाह। विनियोजन क्रियाओं से रोकड़ प्रवाह, एकदम बढ़िया समझिएगा। बहुत सारे बच्चे सोचते हैं सर हिंदी में भी बोल देते, हिंदी इंग्लिश मिक्स, बिना हिंदी के इंग्लिश नहीं है, इंग्लिश के हिंदी नहीं, ठीक है। तो आप लोग एक फॉर्मेट बना लीजिए। इसके पहले cash flow from operating activity था, इसमें थोड़ा सा बदल जाएगा। देखो ऑपरेटिंग में क्या होता है, ऑपरेटिंग में जहाँ जहाँ से पैसा आता है डायरेक्ट माध्यम से उसको ऐड करते हैं, जहाँ जहाँ जाता है उसको माइनस करते हैं। यहाँ पर इन्वेस्टमेंट से संबंधित है, जैसे कोई भी बिजनेसमैन है कहाँ इन्वेस्टमेंट करता है, ठीक है। जैसे बिजनेस है हमारा, हमारी कोचिंग का एग्जांपल मैंने बताया था, फीस से पैसा आएगा तो ऑपरेटिंग होगा, कहीं से कमीशन आ सकता है तो ऑपरेटिंग होगा। तो यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर, यहाँ पर होता है, यहाँ पर होता है क्या, यहाँ पर जैसे फिक्स असेट्स को बेच दो, फिक्स असेट्स को परचेज कर लो, वहाँ से पैसा आए, ठीक है। जैसे सेल ऑफ फिक्स असेट्स, अपनी कॉपी में लिखिएगा, इसको लिखिएगा। इन्वेस्टिंग एक्टिविटी में sales of fixed assets, sorry यहाँ लिखो भाई, संपत्तियों को बेचेंगे तो पैसा आएगा। Sale of long term investment, sales of long term investment, अगर कोई लॉन्ग टर्म का पैसा कहीं पर लगाया गया था उसको भी बेच दो तो वहाँ से भी पैसा आ जाएगा। अगर इंटरेस्ट रिसीव कर लो, कहीं पर पैसा इन्वेस्टमेंट किया गया है, इंटरेस्ट रिसीव्ड कर लो, वहाँ से भी अमाउंट आ सकता है। उसके बाद डिविडेंड रिसीव कर लो, डिविडेंड, वहाँ से भी पैसा आता है। उसके बाद रेंट रिसीव्ड कर लो। ये सब पैसे इन्वेस्ट किए रहते हैं तब यहाँ से पैसा आता है। इसको क्या बोलेंगे हम लोग? इसको बोलेंगे इन्वेस्टिंग एक्टिविटी। इन्वेस्टिंग एक्टिविटी में संपत्तियों को बेच करके पैसा आता है, कहीं पर पैसा जमा किया है वहाँ से पैसा आता है, कहीं पर आपने शेयर लिया है वहाँ से पैसा आता है, ठीक है। ये सारी चीज़ें होती हैं। उसके बाद आपको बताना चाहते हैं क्या माइनस क्या किया जाएगा, याद रखिएगा इन सबको ऐड करके यहाँ ये सब लिखेंगे, ऐड करके यहाँ लिख लेंगे, ठीक है। लेस किया जाएगा क्या, Purchase of fix assets, fix assets, purchase of long term investment, purchase of long term investment, ठीक है। अपनी कॉपी में लिख लीजिएगा, cash flow from investing activity, cash flow from investing एक्टिविटीज़। याद रखिएगा इन्वेस्टिंग का मतलब क्या होता है, ठीक है, इसको लिख लीजिएगा अपनी कॉपी में। सबसे पहले आपको एक बार फिर से समझ लेना है, इन्वेस्टिंग का मतलब होता है जैसे फिक्स असेट सेल करेंगे, long term assets, long term investment बेच देंगे, इंटरेस्ट रिसीव होगा, डिविडेंड, मतलब यहाँ से कुल पैसा लगा करके, ठीक है, यहाँ से पैसा आता है। और परचेज करेंगे fix assets, long term investment purchase करेंगे, कोई शेयर परचेज करेंगे, कोई डिबेंचर परचेज करेंगे, उसको हम क्या करते हैं, ऐड कर दे, माइनस कर देते हैं। तो cash flow statement from किसकी activity, cash flow from investing activity आ जाता है। तो क्वेश्चन हम आपको जो बता रहे हैं, आपकी बुक का question CBSE board, NCERT commerce का क्वेश्चन मैं आपको यहाँ बता रहा हूँ। क्वेश्चन नंबर सेकंड पढ़ते हैं पहले, आपको ध्यान देना है यहाँ पर। क्वेश्चन नंबर सेकंड है, जैसे जो नियम मैंने बताया, जो रूल्स मैंने बताया, उससे ही थोड़ा हटकर ही भी है, ये भी ध्यान दीजिएगा। मतलब कि क्वेश्चन रूल के मुताबिक नहीं है, रूल तो है ये है, अभी नहीं है, आगे मिलेगा आपको, आगे जो और क्वेश्चन आप पढ़ेंगे। कहता है from the information given below you are required prepare the cash paid for the inventory. Cash paid for the inventory आपको दिया है आपके सामने इन्वेंट्री इन द बिगनिंग, मतलब शुरुआती का इन्वेंट्री दिया है, ठीक है, बिगनिंग मतलब होता है शुरुआत। परचेज दिया है, इन्वेंट्री इन एंडिंग, एंडिंग का दिया है, inventory creditor in beginning, beginning का मतलब ओपनिंग क्रेडिटर दिया है, इन्वेंट्री क्रेडिटर इन एंडिंग, कोई बात नहीं है। आपको क्या मालूम करना, आपको मालूम करना है कैश फ्लो। कैश फ्लो का मतलब जहां पर फिक्स असेट्स को बेचने से, सेल करने से, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट को सेल करने से पैसा आए, परचेज करने से पैसा जाए, यही आपको मालूम करना है। तो आपको जानकारी होनी चाहिए। तो इसमें सेल का नहीं दिया है, इसमें इन्होंने, इन्होंने ना तो सेल का दिया है, परचेज का बहरहाल दिया है इन्होंने एक लाख साठ हज़ार रुपये का परचेज का दिया है। तो आपको जानकारी होनी चाहिए। इसके लिए हम क्या करेंगे, इसके लिए बनाएंगे क्रेडिटर अकाउंट। क्या बनाएंगे, क्रेडिटर अकाउंट। कैसे पता लगा क्रेडिटर अकाउंट बनेगा, ध्यान दीजिएगा। क्रेडिटर का मतलब क्या होता है, क्रेडिटर का मतलब होता है कि जहां से आपने उधार माल खरीदा है या उधार, ठीक है, माल से संबंधित, गुड्स से संबंधित यहाँ पर नहीं होगा कुछ। अभी आपको क्या करना है, जैसे इन्होंने दिया है इन्वेंट्री क्रेडिटर बिगनिंग, बिगनिंग का मतलब होता है ठीक है, inventory creditor in ending, end का मतलब होता है क्लोजिंग, क्लोजिंग को हम लिखते हैं सीडी। मतलब कि इन्होंने क्या किया है, इन्होंने क्या किया है, लिख लेना है आपको अपने आप में, टू बैलेंस सीडी चौदह हज़ार पाँच सौ। क्या है चौदह हज़ार पाँच सौ, ये आपका एंडिंग है, और याद रखना सीडी। और यहाँ पर लिखेंगे बाई बैलेंस बीडी चौदह हज़ार। उसके बाद आपको ध्यान देना है, इन्होंने कहा परचेज किया, परचेज करेंगे तो पैसा आएगा कि जाएगा हमारे पास, बाई परचेज, परचेज का मतलब चला जाएगा। कितने का खरीदा इन्होंने, खरीदा है एक लाख साठ हजार रुपये का। इन्होंने खरीदा कितना, वन लाख सिक्सटी थाउजेंड का परचेज किया है। याद रखिएगा फिर से, क्रेडिटर का मतलब होता है जो इन्वेस्टमेंट ये कर रहे हैं। ओपनिंग का क्रेडिटर कितना है, ओपनिंग का है चौदह हज़ार। ओपनिंग यहाँ लिखा जाएगा जब पहले से दिया हो तो, याद रखिएगा। हमारी बात समझ रहे हैं कैसे ओपनिंग, आप लोग सोचेंगे यहाँ लिखा जाता है, ठीक है, यहाँ पर लिखा जाएगा और क्लोजिंग यहाँ पर लिखा जाएगा, ठीक है, क्लोज मतलब सीडी। और इन्होंने परचेज किया है कितने का, एक लाख साठ हज़ार का। पहले से इनके पास चौदह हज़ार का था, बाद में एक लाख ओ चौदह हज़ार पाँच सौ का बच जा रहा है। परचेज किया, परचेज करने का मतलब पैसा गया है, तो इनके पास एक लाख कितना हो जाएगा, एक लाख चौहत्तर हज़ार, one lakh seventy four thousand, one lakh seventy four thousand. इसका मतलब इन्होंने टू कैश अकाउंट बैलेंस जो आएगा फिगर कितना, one lakh fifty nine thousand five hundred आएगा। कैसे आया, ठीक है। अब आपको ध्यान देना है कितना इन्वेंट्री का पेमेंट करना पड़ेगा इनको, एक लाख उनसठ हज़ार पाँच सौ पेमेंट करना पड़ेगा। कहता है purchase considered to credit purchase being the end of no effect, ठीक है, तो इतना अपनी कॉपी में लिख लीजिएगा। Cash paid inventory amount, inventory के लिए कितना कैश पेड किया है, एक लाख उनसठ हज़ार पाँच सौ। इसका मतलब कि पहले से चौदह हज़ार पाँच सौ, चौदह हज़ार का था, बाद में हमारा बच गया इन्वेंट्री, इसका मतलब परचेज किया इन्होंने एक लाख साठ हज़ार रुपये का। बैलेंस निकाल लीजिए, ये आपका हो गया है, इसे अपनी कॉपी में लिख लीजिए। इसके बाद आपको बताने जा रहे हैं For each following transaction calculate the resulting cash flow, state the nature of cash flow, opening, investing and financing. A कहता है acquired machinery for two lakh twenty twenty two lakh fifty thousand, paying twenty percent drawn, executing bond for a balance payable. Second कहता है paid two lakh fifty thousand acquired share in Informatech and receive a dividend of fifty thousand offer after acquisition, sold machinery original cost two lakh rupees, accumulated depreciation one lakh sixty thousand for sixty thousand. कुछ नहीं है, बहुत आसान है, आसान लैंग्वेज में हम आपको समझा दे रहे हैं। इसमें ज़्यादा कुछ नहीं था, इसमें पीछे वाले क्वेश्चन में यही मालूम करना था कि मतलब कि कितना पैसा पेमेंट करना है बस। भाई पहले से हमारा चौदह हज़ार का है, एक लाख साठ हज़ार रुपये का परचेज किया, बचा इतना, इसका मतलब इतना पेमेंट किया गया, हो गया। आपके सामने जो क्वेश्चन है कहता है ए एक्वायर मशीनरी दो लाख पचास हज़ार में ख़रीदा है, ट्वेंटी परसेंट पेबल किया है, बाकी बैलेंस पेबल में रहेगा। तो आपको लिखना है सबसे पहले ए कितने का, two lakh fifty thousand, twenty percent क्या किया है, ट्वेंटी परसेंट पे ट्वेंटी परसेंट निकाल देना है, ठीक है, पार्ट ऑफ पेमेंट, पेमेंट कर दिया है। तो इसका मतलब दो लाख पचास हज़ार रुपया इनके पास क्या है, पेइंग था, मशीनरी का ट्वेंटी परसेंट पेमेंट कर दिया, तो इसको बोलेंगे आउट फ्लो, मतलब पैसा चला गया। बी क्या है, बी में कहता है paid two lakh fifty thousand acquire share, share खरीदने के लिए इंफॉर्माटेक को two lakh fifty thousand payment करना है, रिसीव अ डिविडेंड फिफ्टी थाउजेंड, इनको पेमेंट रिसीव हुआ कितना, दो लाख पचास हज़ार। बी में कहता है इनका, ठीक है, इन्वेस्टिंग एक्टिविटी में इन्वेस्टमेंट किया है दो लाख पचास हज़ार का, इनको इसके मतलब कि पैसा लगाया इतना, पचास हज़ार रुपया डिविडेंड मिल गया इनको, इसका मतलब दो लाख रुपए का आउटफ्लो है। समझिएगा इन्वेस्टिंग एक्टिविटी का मतलब दो लाख पचास हज़ार लगाया, बीस परसेंट क्या किया, बीस परसेंट आउटफ्लो मतलब चला गया, और मशीन खरीदा है, और यहाँ पर ढाई लाख का मशीन खरीद, यहाँ पर ढाई लाख रुपया का इन्वेस्टमेंट किया है, पचास हज़ार रुपया क्या मिल जा रहा है, पचास हज़ार डिविडेंड मिल रहा है, इसका मतलब दो लाख रुपया आउटफ्लो हुआ। थर्ड कहता है सोल्ड मशीनरी ओरिजिनल कॉस्ट दो लाख रुपया, accumulated depreciation one lakh sixty thousand for sixty thousand, ठीक है।
इन्होंने कितना ओरिजिनल कास्ट 2 लाख रुपया, डिप्रिसिएशन लगा है 1,60,000 रुपया। तो लिखना है related investing activity investment 60,000 inflow, मतलब कि इन्होंने सी नंबर में मशीन कितनी खरीदी है, 2 लाख की, 2 लाख की मशीनरी परचेज कर ली है, 1,60,000 डिप्रिसिएशन लग गया, इसको बेचा जाएगा, सेल किया जाएगा कितने में, 60,000 रुपया। ये क्या होगा, इनफ्लो होगा। इनफ्लो का मतलब पैसा आ रहा है, ठीक है, इनफ्लो, इनफ्लो होगा। देखो एक बात रखिएगा, 2 लाख का सामान 1,60,000 रुपये का डिप्रिसिएशन, बचा कितने का, 40,000 का। सेल कितने का हुआ, 60,000 का, तब भी फायदा होता है। Profit on sale of fix assets 20,000 का फायदा हो गया। इसको लिख लीजिए, इसके बाद आपको बताएंगे और भी क्वेश्चन जो फोर्थ नंबर से हैं, ठीक है।